नमस्कार, तो कैसे आप? और देखिए इस isl के सीज़न में एकदम मज़ेदार चीज़ें हो रही है। मतलब मनोलो मार्केज, उनकी टीम, मतलब वो एनर्जी ही नज़र नहीं आ रही है, कॉम्बिनेशन नज़र नहीं आ रहा है। और सेम अगर ईस्ट बंगाल की बात करें तो ईस्ट बंगाल तो मतलब क्या कर रही है isl में, ये समझ ही नहीं पड़ रहा है, मतलब क्लूलेस नज़र आ रही है। इवन कोच चेंज किया है अभी, तो देखिए कोच चेंज होने के बाद थोड़ा सा टाइम लगता है कि थोड़ा सा टीम सेट वो करेंगे, थोड़े ट्रेनिंग सेशंस उनको मिलेंगे, तो वो एक डिफरेंट चीज़ है। लेकिन एक होता है ना भाई, एक गेम प्ले, एक अंदर एक होता है खेल भावना जो होती है कि भाई हमको इस मैच में ये करना है, इतनी सी चीज़ जो होती है ना, वो एथलीट वाला प्रो एथलीट मेंटेलिटी, वो, वो मिसिंग टाइप की नज़र आ रही है प्लेयर्स में ही। तो देखिए वीकेंड का जो वॉर था, इसमें दो मैचेस हमने देखे, Mumbai City versus FC Goa, जिसमें Mumbai City ने भाई एफसी गोवा को होम में हराया दो एक से, और Mohun Bagan ने ईस्ट बंगाल को हराया दो जीरो से। और ये हमेशा की तरह ही डर्बी में वो जो एक मज़ा होता है ना, वो नहीं आया, वो मतलब भाई वन साइडेड चली गई है Mohun Bagan के फेवर में। अब देखिए पहले हम बात करते हैं मुंबई और गोवा की। तो देखिए मुंबई ने मैच जीता है कहाँ पे भाई, मिड से और डिफेंस अच्छी करी, यहाँ से मैच उन्होंने जीता है। और उसका जो रिजल्ट बोलेंगे वो उनको आगे अटैकिंग में मिला है, जिससे उन्होंने गोल स्कोर किए और मैच को विन कर लिया। और देखिए एफसी गोवा में आपने देखा हर मैच में, अभी इस सीजन के जितने पाँचों मैच में गलती जो हो रही है, जो वीकनेस जो है सबसे ज़्यादा, वो तो डिफेंस में ही है। और सबसे मेन पहले मैच से आपने देखा होगा, पहले मैच से कॉम्बिनेशन ही नहीं है, टीम गेम जो होना चाहिए ना वो पहले गेम से ही नहीं दिख रहा है। और आज के जो दोनों गेम्स जो टीम्स ने लूज किए वो दोनों ही वीकेस्ट मतलब डिफेंस में कह सकता हूँ, एफसी गोवा भी और ईस्ट बंगाल भी, दोनों ही टीम्स ने दस गोल कंसीड किए सबसे ज़्यादा इस isl के सीजन में अभी तक। तो इसे समझ में आता है कि एफसी गोवा की डिफेंस भी कितनी वीक है, और सेम ईस्ट बंगाल की बात मैं भी आगे करने वाला हूँ, उनकी भी कितनी वीक है। और देखिए ये एक मच नीडेड विन था Mumbai City के लिए, because उनको एक फर्स्ट विन की ज़रूरत थी और ये उनको मिला है। और ये कुछ अच्छे प्लान्स की वजह से ये विन उनको मिल पाया है। आपने देखा कितना अच्छा कॉम्पैक्ट मिड से भी थे, डिफेंस से भी थे, और आगे कितना सही एग्रेशन था, मतलब एक थोड़ा सा प्रेस कर रहे थे Mumbai City जो है एफसी गोवा के डिफेंडर्स पे भी, और आगे गेम को पुश कर रहे थे, थोड़े फॉरवर्ड पासेस अच्छे कर रहे थे, जिसकी वजह से डिफेंसिव मिस्टेक्स हुई एफसी गोवा से और दो गोल कंसीड भी किए। जैसे कि आपने देखा पहला एक जो अटैक क्रिएट हो रहा था वहां पर उन्होंने एक फाउल कंसीड किया और एक फ्री किक आई, और वहां पर जो करेलिस ने कितना सही हेडर मारा, और वहां पर डिफेंडर्स भाई किस तरीके से पूरी तरह से फ्री करके रखा था उन्होंने करेलिस को, और वहां से तो करेलिस नहीं मिस करेंगे। और जो सेकंड आपने देखा किस तरीके से मैक्यूग वहां पर पता नहीं क्या करना चाह रहे थे, वहां क्यों होल्ड करना है आपको, थोड़ा सा भी क्यों करना है, और वहां पर मौका ही नहीं मिल पाता उतनी देर में डिफेंडर्स को। और आपने देखा यहाँ पर भी जो है वन नीफ ने वहां पर तुरंत ही एक शॉट निकाल दिया और गोल मार दिया। हालांकि मैं ये जरूर कह सकता हूँ कि सेकंड हाफ में एफसी गोवा ने थोड़ा सा एक अच्छा स्टार्ट लिया था, और जो पेनाल्टी मिल गई थी, पेनाल्टी के बाद आपने देखा था और अच्छे चांसेस वो बनाने की कोशिश कर रहे थे, बट मुंबई ने डिफेंस में नंबर्स अच्छे रखे थे और मार्किंग टाइट रखी थी, जिसकी वजह से उतने अच्छे कोई ऑप्शन बने नहीं उनके, और सारे ही शॉट्स पे ब्लॉक आ रहे थे भाई। ये सबसे अच्छी चीज़ थी Mumbai City की कि स्पेस ही मतलब इतने जल्दी क्लोज डाउन कर रहे थे कि भाई शॉट तो आएगा लेकिन ब्लॉक भी आएगा। और देखिए जैसे हम बात कर रहे हैं कि एफसी गोवा में हमको कॉम्बिनेशन और एनर्जी थोड़ी सी कम नजर आ रही है प्लेयर्स में, लेकिन अभी देखिए मुंबई में भी अगर आप बोलेंगे तो अटैकिंग में कॉम्बिनेशन आपने वो उतना अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं जम रहा है। आप देख सकते हैं ना तो प्लेयर्स अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, ना तो विक्रम ना छांगटे उतना अच्छे फॉर्म में भी नहीं चल रहे हैं। बट यहाँ की क्या मैच वो विन कर गए हैं तो अभी आप बोल सकते हैं कि हाँ भाई उन्होंने अच्छा खेल लिया, ये कह सकते हैं। बट उनको भी सामने दिक्कत है, आप ये क्लियरली देख सकते हो, इसी वजह से वो मैच विन नहीं कर पा रहे, ये उनके भी इशू चल रहे हैं, तभी उनको भी इसके ऊपर काम करना पड़ेगा। क्योंकि यहाँ पर तो एफसी गोवा ने कुछ डिफेंसिव मिस्टेक्स करी, मार्किंग में थोड़ी मिस्टेक्स करी, इसकी वजह से थोड़ा ईजी हो गया Mumbai City के लिए स्कोर निकालना। अदरवाइज अब देखिए कि क्या कोई बहुत अच्छा आप बोलेंगे कि काउंटर अटैक बिल्ड हुआ हो या कुछ अच्छा बिल्डअप हुआ हो, ये चीज़ें Mumbai City मिस कर रही है, तो इसके ऊपर उनको भी काम करना है। और एफसी गोवा का तो भाई अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा, मतलब स्क्वाड अच्छा है, सब कुछ तो सही है, फिर भी पता नहीं चीज़ें क्यों नहीं आ पा रही। वो एनर्जी, वो एक मतलब वो जो एक डिमांड होती है ना कि ये मिलना चाहिए हमको प्लेयर से, इस टीम से ये मिलना चाहिए, मे बी वो चीज़ क्या मिसिंग है, क्या लैक कर रहे हैं वो समझ नहीं आ रहा। मे बी क्या झिंगन को पीछे मिस कर रहे हैं क्या। चलिए झिंगन को बेंच पे तो हमने देख ही लिया है, जल्दी से फील्ड पर भी आए तो पता नहीं कुछ डिफेंसिव लीडरशिप वो लेकर आए थोड़ी, तो मे बी कुछ चेंज हमको देखने को मिले। अदरवाइज तो सब कुछ तो ट्राई कर लिया, स्टिल रिजल्ट वही आ रहा है। तो let's see अभी क्या होता है। हालांकि Mumbai City को अपना पहला विन तो मिला, तो अभी थोड़ा सा धीरे धीरे वो भी आगे जो है टेबल में ऊपर निकलेंगे। और बाकी अब चलते हैं हम अगले गेम की तरफ। तो देखिए Kolkata Derby का इंतज़ार सबको ही होता है, बट यहाँ पर आपने देखा कि जो पहले से भी थोड़ा सा एक्सपेक्टेड था ही कि भाई Mohun Bagan इस मैच को विन भी करेगी और थोड़ा बेटर ही करेगी ईस्ट बंगाल से, और वो चीज़ हमको, लेकिन इस कदर ईस्ट बंगाल इतना ही बुरा, इतना ही गिरा हुआ खेलेगी, ये इतनी तो उम्मीद नहीं थी। मुझे लगा था अभी ऑस्कर आया तो थोड़ा सा टीम को मोटिवेट करके मतलब कुछ हद तक अच्छा करेगी, बट वो तो उम्मीद से भी नीचे चला गया। मतलब उम्मीद का जो एक लेवल होता है ना कि हाँ एवरेज, उससे भी गिरा हुआ। मतलब ईस्ट बंगाल को सबसे पहले तो ये समझाइए कि भाई बिना अटैक के गोली नहीं मिलेगा, आपको अटैक करना पड़ेगा, आपको चांसेस बनाना पड़ेगा, तब जाके गोल मिलेगा। मतलब ना कोई अच्छा फाइनल पास, ना कोई अच्छी डिलीवरी, ना कोई अच्छे थ्रू पासेस, ना तो अपोनेंट के डिफेंस पे कोई प्रेशर है। अब मान के चलिए फाइनल थर्ड में अच्छे से नहीं जा पा रहे तो ना तो कोई लॉन्ग रेंज, कोई कुछ भी नहीं, मतलब कि गोल मारने जैसी कोई चीज़ है ये तो है ही नहीं। मतलब कि बस खेल रहे हैं कि बस खेल रहे हैं, बस ऐसा। और देखिए जैसे कि ऑस्कर अपने फुल बैक्स वगैरह का यूज़ करते हैं, तो मुझे लगा था कि मे बी फुल बैक्स यूज़ होंगे, तो फुल बैक्स का ओवरलैप वगैरह ना टाइप का तो कुछ अच्छा दिखा ही नहीं, कोई टीम केमिस्ट्री नज़र नहीं आई कि कुछ जम रहा हो, कुछ बन रहा हो, वो भी नज़र नहीं आया। और Mohun Bagan के लिए ग्रेग स्टीवर्ट एकदम बीस्ट मोड में आ चुके थे। मतलब उन्होंने इस मैच में जो प्ले मेकिंग करी है, इसी टाइप की प्ले मेकिंग की हम हमेशा उम्मीद उनसे करते हैं कि ग्रेग स्टीवर्ट इस तरह का गेम खेले, मतलब गेम बनाए, वो बहुत मज़ा आता है वो देखने में। और देखिए मैं Mohun Bagan के मतलब बीच में डिफेंसिव मिड की भी तारीफ करना चाहूँगा कि जिस तरीके से उन्होंने जो उनके मिडफील्डर से ईस्ट बंगाल के, उनको एक सप्लाई लाइन जो क्रिएट करना चाहिए थी वो बनने नहीं दिया उन्होंने। अब देखिए उन्होंने तलाल को, क्रेस्पो को आगे सिल्वा से या किसी से कनेक्ट ही नहीं होने दिया। तो ये मिड को भी यहाँ पे मानना पड़ेगा कि हमेशा एक लिंक जो बनना चाहिए उसको बनने ही नहीं दिया, हमेशा ब्रेक किया। तो वो जो एक सोच रही होगी, कोशिश रही होगी मे बी ईस्ट बंगाल की कि मिडफील्डर्स का कुछ यूज़ करके कुछ अटैक बिल्ड करेंगे, तो उस पर बिल्कुल पानी फेर दिया था। तो इससे हुआ है कि डिफेंडर्स जो थे Mohun Bagan के, उनके ऊपर ज़्यादा प्रेशर आया ही नहीं। आप देख सकते थे बहुत ज़्यादा मतलब हड़बड़ी में खेले ही नहीं जो Mohun Bagan के डिफेंडर्स है, और विशाल कहते एकदम चिल थे इस मैच में। और देखिए अभी जितने भी मैचेस हमने देखे ईस्ट बंगाल के, ईस्ट बंगाल के डिफेंस बहुत इजीली ब्रेक करना, मतलब बहुत इजी ऐसा लग रहा है कि किसी भी टीम को ईस्ट बंगाल की जो डिफेंस उसको ब्रेक करना काफ़ी ईजी है, ये दिख रहा है। मतलब ऐसा लगता है कि डिफेंडर्स जो है they are not playing for team, they are just playing for themselves और पता नहीं क्या है, ये दिख रहा है। आप देखिए मतलब कि आपने जो पहला गोल मैकलेरन ने मारा, उसमें देखिए वहाँ पे एक मैकलेरन के लिए पास निकलता है और अनवर भी देख रहे हैं, यूस्ते भी देख रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर ना तो कोई क्लोज डाउन है ना कोई प्रेसिंग है उनके ऊपर, ईजीली उन्होंने मार के चले गए। तो अगर इतना ईजी आप उस प्लेयर को छोड़ोगे जो इतना टॉप नॉच है, इतना ईजी, मतलब उनके साथ तो भाई आपको एकदम दिखते से उनके ऊपर जाना है, वो इतना फ्री खेल रहा है, तो फिर ऐसे में कैसे चलेगा? ऐसे तो फिर वो क्लियरली नज़र आ रहा है ना कि आपको है ही नहीं कि मैच जीतना जैसा कुछ वो नज़र ही नहीं आ रहा है। ना तो गोलकीपर में, डिफेंडर्स में भी कोई कम्युनिकेशन नहीं है अच्छा। आपने देखा कुछ कुछ ऐसे मौके देखे होंगे आपने कि ऐसा लगा कि आपस में भाई कम्युनिकेट तो कर लो, बॉल चली जा रही है। तो इतनी सारी ऐसा लग रहा है कि एक होता ना कि isl लेवल की टीम नहीं नज़र आ रही है, क्लियरली बोलूँगा एक शब्द में मैं तो, ये है बात। और देखिए Mohun Bagan, देखिए Mohun Bagan की तारीफ कर ली ठीक है, लेकिन Mohun Bagan भी चांसेस जिस तरीके से मिस कर रही है ये उनके लिए भी अच्छा नहीं है, क्योंकि इतने चांसेस आप मिस करेंगे। क्योंकि आप देखिए आप ओपन आप एक क्लियर गोल देखेंगे तो मैकलेरन वाला गोल है, अदरवाइज देखिए फिर तो पेट्रोटॉस की पेनाल्टी है वो, क्योंकि वहाँ पे एक अच्छा थ्रू पास निकला था लेकिन वो पेनाल्टी पे आ गया ना गोल, क्योंकि वहाँ पर तो फाउल हो गया था। तो ये बात मैं कहना चाहता हूँ कि भाई आप जितने मिस कर रहे हैं आप उत-, उनको कन्वर्ट करना है आपको, अदरवाइज आप देखिए कुछ टीम्स है जो आपको ऐसे में स्कोर नहीं करने देगी, तो आपकी दिक्कत बढ़ जाएगी। और देखिए जैमी का जो यूज़ अभी किया जा रहा है Mohun Bagan से, ये मुझे पसंद आ रहा है, क्योंकि आप प्लेइंग में डाल रहे हैं जैमी को, because Jamie थोड़ा सा हार्ड वर्किंग है आप कंपेयर टू कमिंग्स, और ये थोड़े अच्छे फॉरवर्ड रन्स बनाना, आगे पूरा रन करना, ये जो है ना वो एफर्ट जो दिखता है, ये मैंने पहले भी बोला है इसके ऊपर कि जैमी मुझे इस मामले में थोड़े ज़्यादा पसंद है।
और फिनिशिंग वगैरह स्कोरिंग तो उनके पैरों में भी कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी ये यहाँ पर जैसे कमिंग्स वगैरह को आप बाद में लाके थोड़ा सा ही फ़ायदा, क्योंकि आपको जैमी जो है पहले पूरे डिफेंडर्स को टायर्ड करने वाले हैं, फिर आप कमिंग्स जैसे प्लेयर को लाइए तो आप फिर क्या है, ये तो बॉक्स प्लेयर है ना वैसे भी कमिंग्स, आप उनको सही टाइम पे पास दीजिए वो गोल निकाल के दे देंगे, तो ये सही है। तो ये मुझे थोड़ा सा भी सही नज़र आया। और पेट्रोटॉस तो एक ऐसे प्लेयर है भाई, आप उनको स्टार्ट में डालो, आप उनको सब्सिट्यूट में डालो, वो बंदा अपने हंड्रेड परसेंट एफर्ट के साथ खेलता है तो वो कुछ ना कुछ तो करेगा, असिस्ट करेगा, स्कोर करेगा या आगे कुछ ना कुछ तो करेगा, इतनी उम्मीद रहती है पेट्रोटॉस से। और इधर भी वो दिखी, क्योंकि भाई वो प्लेयर थोड़ा सा मतलब है उनके अंदर थोड़ा सा Mohun Bagan गुस्सा हुआ कि I want to win, मतलब एक विनिंग मेंटेलिटी है उनके अंदर, आपने देखा होगा। तो इसी चीज़ के लिए पेट्रोटॉस मुझे अच्छे लगते हैं भाई Mohun Bagan के लिए। तो इस मैच में Mohun Bagan के डिफेंस तो काफ़ी ईजी खेली है और जो था वो आगे ही था कि आगे के प्लेयर्स ने अटैक बनाना, रन्स बनाना। तो इस जीत के बाद Mohun Bagan अभी क्लोज आ गई है बेंगलुरु एफसी के नीचे एकदम जस्ट, और अगर बेंगलुरु एफसी आगे कुछ लूज वगैरह करती है या कुछ, तो Mohun Bagan उनके ऊपर निकलने के आसार नज़र आते हैं, Mohun Bagan निकल सकती है। तो चलिए अभी एक ट्रैक पर आ रही है Mohun Bagan भी, और अभी ईस्ट बंगाल कैसे आगे क्या करेगी ये देखने के लिए मुझे लगता है सारे ही लोग एक्साइटेड हैं, क्योंकि जिस तरीके से ऑस्कर का जो welcome हुआ है बहुत ही बुरा हुआ है, तो इस तरह के welcome का तो उन्होंने भी एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। बट ये कि इसी ईस्ट बंगाल को आपको एक अच्छे मुकाम पर लेकर जाना है, इसी के लिए आपको यहाँ पर बुलाया है कार्लोस कुआद्रात की जगह। तो देखते हैं अब आगे क्या होता है। तो आप इन दोनों मैचेस के लिए क्या कहना चाहेंगे, आपने क्या कमियां देखी, जो भी आपने देखा आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। हम फिर मिलेंगे, जय हिंद।